तो ये देखो प्यारे बच्चे, इस वाले सवाल को देखो, ये बेसिकली जो है एक लेंस है और वो लेंस है कन्वेक्स कन्वेक्स लेंस है, equiconvex lens है, cut along the two axis. ये दो एक्सिस है XOX, मतलब इस लाइन के अलोंग मैं कट करूँगा, फिर मैं दोबारा वाई अलोंग वाई इस लाइन के अलोंग कट करूँगा, अलोंग दिस लाइन, ठीक है ना, ये सोन इन फिगर। और जब ये देखो कट किया गया तो एक तो to F F dash with the focal length of the complete lens, ध्यान रखना कंप्लीट लेंस की फोकल लेंथ एफ है, स्मॉल एफ, हर एक हाफ जो बनेगा फर्स्ट और सेकंड केस में उसकी focal length F F double dash है। तो हमें सही रिलेशन इसमें से निकालना है। देखो कंप्लीट जो लेंस है उसकी फोकल लेंथ अगर तुम देखोगे तो वो अपने को एफ दे रखा है। तो सबसे पहले मैं इस क्वेश्चन को अगर सॉल्व करूँगा तो सबसे पहले मैं ये जो कंप्लीट लेंस है इसकी जो फोकल लेंथ है वो अपने को एफ है। अब मैं सबसे पहले इस वाली एक्सिस के case first along the axis XOX dash के अलोंग कट करता हूँ। तो डॉट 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 इस लाइन में अलोंग में इस, इस लाइन के अलोंग अगर मैं यहाँ से कट करता हूँ तो ये जो लेंस है वो ऐसे दिखेंगे, जो ऊपर वाला लेंस है वो ऐसे दिखेगा और नीचे वाला जो लेंस है वो ऐसे दिखेगा। तो मान लेते हैं इसकी जो फोकल लेंथ है वो एफ डबल सिंगल डैश है और एफ सिंगल डैश है। तो सिंगल डैश और एफ में क्या रिलेशन होगा, हम सबको पता है वन अपॉन फोकल लेंथ जो है formula mu minus one, one upon R one minus one upon R two. अगर आप इस एक्सिस से अलोंग कट करते हैं तो रेडियस ऑफ कर्वेचर चेंज नहीं हुआ, ये वाली जो चीज़ थी वो कांस्टेंट रही, चेंज नहीं, रेडियस ऑफ कर्वेचर इसका बदला नहीं और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू बदला नहीं, तो जो फोकल लेंथ एफ है वो रिमेन्स सेम, ठीक है, फोकल लेंथ पहले वाले से सेम होगा, ठीक है ना। तो इसका मतलब F dash is equal to F के इक्वल होगा दोनों केस में। तो F dash equal to F, इसका मतलब ये हुआ कि बी ऑप्शन कभी सही नहीं हो सकता और ये सही नहीं, एफ डैश एफ के इक्वल है फर्स्ट केस में ये वाली चीज़। अब यहाँ से पार्ट फर्स्ट ये अपना हो गया, पार्ट टू, पार्ट टू इसका जो है अगर मैं इसको सॉल्व करता हूँ केस टू, तो केस टू में जो लेंस है उसको मैं कट किया हूँ अलोंग द एक्सिस, ये वाली जो एक्सिस है पहले ऐसे था और ये वाली एक्सिस पहले वाली थी, अब इस एक्सिस के अलोंग मैं कट करूँ तो ये लेंस प्लेनो कन्वेक्स लेंस ऐसे जनरेट हो जाएगा। इसकी focal length F double dash है और दूसरा वाला जो लेंस जनरेट हो जाएगा इसकी फोकल लेंथ भी एफ डबल डैश है और इसकी जो है एफ थी ही। तो अब यहाँ पे तुम देखो एफ डबल डैश एफ में क्या रिलेशन आएगा, तो इसके लिए तुम्हें ये काम करना पड़ेगा कि जो फोकल लेंथ अगर इसका एफ डबल डैश निकालना है तो लाइट रे अगर इधर से डाल रहे हो, इधर से डाल रहे हो तो ये जो रेडियस ऑफ कर्वेचर है वो आर टू होगा और आर टू इन्फिनिटी होगा, और ये जो रेडियस ऑफ कर्वेचर है वो आर वन होगा जो कि यहाँ से प्लस आर के इक्वल होगा। ठीक है, तो अगर यहाँ से देखोगे तो one upon focal length F double dash is equal to mu minus one और वन अपॉन आर वन, ठीक है ना, वन अपॉन आर वन जो है ये R one is equal to plus R और R two minus one upon infinity. ठीक है, तो यहाँ से अगर मैं कैलकुलेशन में देखता हूँ तो ये आ जाएगा mu minus one, mu minus यहाँ से माइनस म्यू माइनस वन और upon R that is one upon double dash. तो ये तो अपना एक लेंस का हो गया, चाहे इस, चाहे इस वाले का देखो फर्स्ट प्लेनो कन्वेक्स लेंस का और या दूसरे वाले का देखो। और अब इसका जो एक्चुअल लेंस था, टोटल लेंस था, उसका फोकल लेंथ एफ की वैल्यू ये आर वन बनेगा और ये आर टू बनेगा। तो यहाँ से आर वन जो है वो पॉजिटिव होगा, जो आर टू है वो निगेटिव होगा। तो यहाँ से म्यू माइनस वन और one upon R one minus minus plus one upon यहाँ से R two, R one R two बराबर है तो two times mu minus one minus one upon यहाँ से R one upon focal length. इसका मतलब ये हुआ कि mu minus one upon R की जो वैल्यू होती है वन अपॉन टू एफ के इक्वल आ जाएगी। और ये जो कंप्लीट लेंस का है वो इसमें मैं प्लेने वाले में रख देता हूँ। तो अगर मैं यहाँ इस प्लेने वाले में रखता हूँ तो मुझे ये मिलने वाला है one double dash is equal to mu minus one की value one upon two F के इक्वल आ जाएगी। मतलब डबल डैश जो है वो टू एफ के इक्वल आ जाएगी। मतलब इस तरह से अगर कट करोगे तो अपने पास जो है, जो सिंगल प्लेनो है उसकी जो फोकल लेंथ है एक्चुअल की डबल हो जाएगी। मतलब कुल मिला के तुम देखोगे तो फर्स्ट ऑप्शन इसमें से सही हो जाएगा। ये गलत है, ये गलत है, ये गलत है। This is the correct option.